बैसाथ मासके सुकल पक्ष के जितिया तिति को अक्षद रितिया का महापर्व मनाय जाता है। सास्त्रों में इस तिति को इस्वरी तिती मानते हैं। दार में कथाओं के अनुसार इस दिन बगवान विश्नु के अवतार परसुराम और हेग्रिव की जैनती मनाई जाती है। इसलिए इस दिन किसी भी सुब काम के लिए बेहद सुब मना जाता है। इस दिन बिना किसी मुहरत के शादी विवा, मुंडन और नप्रासन सईत सभी मांगलिक कार किये जाते हैं। लेकिन इस बार ग्रहों के चाल के करण अक्षरतितिया के दिन सहनाई नहीं बजेगी। कासी के जोतिसाचर पंडित संजे उपादिया ने बताया कि इस बार अक्षरतितिया से पहले एस्वर और वैभो का ग्रह माने जाने वाले शुक्र और ग्यान की ग्रह गुरू के अस्थ होने के करण अक्षरतितिया के दिन साधी विवा और मांगलिक कार नहीं हो सकेंगे। इस बार जो है अच्छे तृतिया पर मुर्त नहीं है। इसका कारण यह है कि इस बार पहले ही ब्रहश्पति और शुक्र दो ग्रह अस्थ हो जा रहे हैं। ये दो विवा के मूल कारक कहे जाते हैं। यदि शुक्र अस्थ हो जाए तो मांगलिक कार नहीं होता है। ब्रहश चकते हैं तो कोई भी संस्कार नहीं होते हैं विशेश करके तो हमारे यहां जो है यह देखा जा रहा है तो सुक्र जो है अस्त हो जा रहा है सुक्र आपका 29 तारीक को अस्त हो जा रहा 13 अप्राइल को रात कोई 11 स्थो जाने के कारण, कोई भी बैवाहिक कारेक्रमी, भांगली कारेक्रमी आपर सभी वीराम लगते हैं अब आगे आशाण माश में ही जा करके सुख्ल पक्ष में मुर्थ प्राप्त होंगे जब जा करके विवाहिक कारिक्रफ हो सकते हैं जै विश्वन